हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है bgmi के अंदर Error आता होगा server is busy please try again later error code description area, इस तरह का Error आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले Problem दिखाता हूँ। Problem क्या होता है, यदि आप इसको ओपन करके प्ले करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे एक Error आता है, वो Error मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी bgmi के अंदर ये Error आता होगा। तो इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आप यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, अभी जो लेटेस्ट वर्जन bgmi आया है ये अभी हर एक EMULATOR में काम नहीं करेगा। खासकर यदि आपका EMULATOR लेटेस्ट वर्जन है तो उसके अंदर काम नहीं करते हर एक EMULATOR के अंदर। फिर भी मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ कैसे आपको फिक्स करना है, वो आपको ट्राई कर लेना है, आपके केस में ये काम करने लग जाएगा। लेकिन एक EMULATOR ऐसा बताऊंगा जिसके अंदर हंड्रेड परसेंट काम करेगा, वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो किसी भी EMULATOR के अंदर इस तरह का Problem आता है तो इसको फिक्स करने का तरीका क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्ले स्टोर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करने के लिए दिख जाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है जी एफ एक्स टूल, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डैश डैश दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से रेजुलेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अदर सेटिंग दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा रूट परमिशन, यदि आपके केस में यहाँ पे डिसेबल होगा तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से इनेबल कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, रीस्टार्ट नाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ऑटोमेटिक ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऐप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा सी ऑल ऐप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ब्राउजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टोरेज, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्लियर कैसे, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लियर स्टोरेज दिख जाएगा, इसके ऊपर भी आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है।
इसी तरह यदि आपके केस में गूगल क्रोम यहाँ पे इंस्टॉल होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे गूगल क्रोम के ऊपर भी आपको सेम तरीका करना है। उसके बाद गूगल क्रोम को यहाँ से डिसेबल दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करके गूगल क्रोम को आप डिसेबल कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जीएफएक्स टूल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अलाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा bgmi इंडिया, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद एक्सेप्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से आपके केस में भी ऐड आता है तो आपको क्या करना है, इसको स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद इस तरह से आपके केस में भी ये वाला विंडो आ जाएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा परमिशन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में ये दोनों डिसेबल है तो आपको क्या करना है, इन दोनों को यहाँ से आपको इनेबल कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। इसके बाद फिर से यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रन गेम के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको अभी भी ये वाला Problem दिख रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मोर के ऊपर आपको क्लिक करके आपको गूगल का अकाउंट यहाँ से ऐड करके आपको प्ले करके चेक कर लेना है। आपके केस में ये Problem Solve हो जाएगा। मान लीजिए अगर फिर भी Problem Solve नहीं होता तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मैं पहले भी बताया हूँ कि यदि एल डी प्लेयर का लेटेस्ट वर्जन होगा तो का हो सकता है काम नहीं करे, तो आप ये मेथड पुराना वर्जन में कर सकते हैं तो पुराना वर्जन काम करेगा। लेकिन फिर भी आप यदि bgmi इंडिया खेलना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जरूर मैं दूसरा EMULATOR बताता हूँ जिसके अंदर ये हंड्रेड परसेंट काम करेगा। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ब्लू स्टैक फाइव आपको दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, ब्लू स्टैक फाइव आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसके अंदर हंड्रेड परसेंट bgmi आपको काम करेगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको क्या करना है, ब्लू स्टैक फाइव लेटेस्ट वर्जन आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ से आपको इसका वर्जन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप सेटिंग के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पे मैं इसका वर्जन दिखा देता हूँ। अबाउट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा लेटेस्ट वर्जन। तो आपको लेटेस्ट वर्जन आपको इंस्टॉल कर लेना है। यदि आपके केस में लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल होगा तो आपको क्या करना है, कोई भी चीज करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ये काम करने लग जाएगा। चलिए वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे डायरेक्ट आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे Login हो रहा है, गेम स्टार्ट हो रहा है। अभी मैंने कुछ भी नहीं किया है। लेटेस्ट वर्जन में आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप इसको इंस्टॉल करके खेल सकते हैं। आप देख रहे हैं मैंने कुछ नहीं किया, डायरेक्ट ये स्टार्ट हो रहा है। अब आप यहाँ पे गेम स्टार्ट पे क्लिक करके इसको आप खेल सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे गेम स्टार्ट भी हो रहा है। मान लीजिए यदि आपके केस में ब्लू स्टैक फाइव होगा और वो ओल्ड वर्जन है उसमें ऑटोमेटिक स्टार्ट नहीं होगा। यदि आपके केस में blue stack five old version है तो उसके अंदर कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, इस गेम को मैं पहले यहाँ से बंद कर देता हूँ। यदि आपके केस में blue stack five old version है तो जो मैं एलडी प्लेयर के अंदर आपको करके दिखाया हूँ वही टूल आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। प्ले स्टोर पे जाके आप यहाँ से टूल इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद सेम चीज आपको यहाँ पे भी करना है। ऐप में आ जाइएगा। ऐप में आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे गूगल क्रोम के अंदर आना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टोरेज दिख रहा है, यहाँ से आपको क्लियर स्टोरेज और क्लीन कैसे यहाँ से कर देना है। इसके बाद यहाँ से आप बैक आ जाइएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के बाद आपको क्या करना है, सेम चीज आपको यहाँ से रन कर देना है। जैसे उसमें मैं एलडी प्लेयर में आपको करके दिखाया हूँ उसी टूल को आपको रन करना है और गूगल अकाउंट से आप इसको प्ले कीजिएगा तो ऑटोमेटिक ये यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। तो सेम टूल को आप यूज करके blue stack five old version में भी चला सकते हैं, या नहीं तो दूसरा कोई EMULATOR होगा उसके अंदर भी आप इस टूल को यूज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं इस तरह से मेरे केस में स्टार्ट हो चुका है। यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर फिर भी आपके केस में काम नहीं करते हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताइए, आपको जरूर मैं हेल्प करूंगा। और यदि आपके केस में काम कर जाता है तो आपको एक केस में किस मेथड से काम किया वो मेथड भी आप कमेंट करके जरूर बताइए। आप देख रहे हैं यहाँ पे ग्राफिक्स सही से नहीं आ रहा है। ऐसे ही ग्राफिक्स यदि आपके केस में भी आता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, इसको एक बार क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, दोबारा यहाँ से आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोबारा आपके केस में ग्राफिक्स सही आ जाएगा। तो ये EMULATOR के अंदर कभी-कभी होता है, तो आप क्या कीजिएगा, एक बार इसको क्लोज करके दोबारा ऑन कर लीजिए, ये ग्राफिक्स भी सही हो जाएगा। उसके बाद आप इसको खेल सकते हैं। आप देख रहे हैं अभी यहाँ पे ग्राफिक्स सही हो चुका है। तो इस तरह से आप दोबारा स्टार्ट कीजिएगा तो आपके केस में भी यहाँ पे ग्राफिक्स सही हो जाएगा। उसके बाद अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेटिंग कर लीजिएगा। उसके बाद अब आप यहाँ से गेम खेल सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ से खेल लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.